कभी कभी तुम्हें ऐसा लगता है ना कि आखिर क्यों मैं तुम्हारी ज़िंदगी में आया, इसलिए ताकि तुम्हारी ज़िंदगी अच्छी हो जाए, या फिर इसलिए कि तुम परेशानी के दौर से गुज़र रहे थे, या तुम्हें संभालना था, वगैरह वगैरह। बहुत कुछ सोचते हो, पर जानते हो सबसे बड़ी सच्चाई क्या है? बड़ी मासूमियत से तुमने जानवरों की सेवा की थी। एक समय पर तुमने बहुत सरलता से, सच्चे हृदय से वो जो रोटियां खिलाई थी, वो किसी जानवर ने नहीं, मैंने स्वीकार कर लिया था। बस इसीलिए मैं तुम्हारी ज़िंदगी में साक्षात रूप से आ गया। और आज भी मैं चाहता हूँ कि वो सादगी तुम में हमेशा रहे। मैं जानता हूँ कि तुम पूरे परिवार के साथ खुश होकर एक साथ रहना चाहते हो, पर कुछ लोग हैं जो तुम्हें बहुत परेशान कर देते हैं। इतना मानसिक तनाव कि वो तुम्हारे बर्दाश्त के बाहर हो जाता है। कुछ समय के लिए तुम्हें मैं वहाँ से हटाऊँगा। ऐसा नहीं है कि मैं सब तोड़ दूंगा या सब छुड़वा दूंगा, पर ऐसा है कि तुम्हारी कीमत समझने के लिए तुम्हें वहाँ से हटना होगा और उसके बाद जब तुम वापस आओगे ना, तो सब बदला हुआ होगा। आने वाले कुछ समय श्रद्धा और सबूरी रखना, अपने मन को छोटा मत पड़ने देना। तुम मुझे जब जब पुकारते हो, मैं किसी ना किसी रूप में आकर तुम्हारी सहायता कर देता हूँ। कभी अपने दफ्तर में तो कभी बाज़ार में, कभी घर पर, जहाँ पुकारते हो मैं वहाँ आ जाता हूँ। तो मैं भी ये चाहता हूँ कि जब तुम्हारी छुट्टी हो, जब कुछ वक्त तुम्हें मिले, तो तुम भी मुझे याद करो, मेरा नाम स्मरण करो। इससे तुम्हें बहुत शांति मिलेगी, बहुत शक्ति मिलेगी। जब मैं तुम्हारे लिए हर पल हाजिर हो सकता हूँ, तो फिर मेरी इच्छा से अपने खाली समय में मुझे याद ज़रूर करना। कभी भी आध्यात्मिक रास्ते से दूर मत होना। यही आध्यात्म ही तुम्हारी शक्ति का कारण बनेगा। यही एक ऐसा मार्ग बनेगा जिसके माध्यम से तुम बहुत कुछ हासिल करते जाओगे। बहुत खुश रहो, सब बहुत अच्छा होगा।